चैप्टर इलेवन, क्रय विक्रय। और एक व्यापारी ने कहा, हमें क्रय विक्रय के बारे में बताइए। उसने जवाब देते हुए कहा, तुम्हें धरती अन्न के रूप में अपने फल देती है और अगर तुम उन फलों को अपने हाथों में इकट्ठा करना जानो तो वह काफ़ी है। धरती के उपहारों के लेन देन में ही विपुलता है और इसी से तुम्हें संतोष प्राप्त होगा। और अगर यह लेन देन प्रेम और न्याय के आधार पर नहीं होगा तो इससे कुछ लोग लालची हो जाएँगे और कुछ लोग भूखे रह जाएँगे। जब तुम बाजारों में, खेतों में और समुद्रों में और अंगूर के बगीचों में परिश्रम करने वाले लोग जुलाहों, कुम्हारों और मसाले इकट्ठा करने वालों से मिलो तो धरती की महान आत्मा का आह्वान करो, जिससे तुम्हारे बीच आकर मापदंड और वस्तुओं के मूल्य निर्धारण को शुद्ध कर दे। और अपने लेन देन में उन खाली हाथ को सहन न करो जो तुम्हारे परिश्रम के बदले में अपने शब्द बेचने के इच्छुक हैं। तो ऐसे लोगों से बस यही कहना चाहिए, हमारे साथ खेतों में चलो और या हमारे भाइयों के साथ समुद्र की ओर चलो और यहाँ अपना जाल डालो, क्योंकि धरती और समुद्र जितने हमारे लिए दानशील हैं, उतने ही तुम्हारे लिए भी होंगे। और अगर यहाँ गायक, नृतक और बांसुरी वादक आए तो उनके उपहार भी खरीदो, क्योंकि वे भी फलों और लोहबान को इकट्ठा करने वाले हैं, और वे जो कुछ भी लाते हैं वह सपनों से निर्मित होता है। इसके बावजूद वह तुम्हारी आत्मा के वस्त्र और भोजन है। और इससे पहले कि तुम बाजार से बाहर आओ, देखो कि कोई हाली खाली हाथ तो नहीं चला गया है, क्योंकि धरती की महान आत्मा हवा पर तब तक शांतिपूर्वक नहीं सो सकेगी जब तक कि तुम में से प्रत्येक की संतुष्टि न हो जाए। चैप्टर ट्वेल्व, अपराध व दंड। इसके पश्चात एक नगर का न्यायाधीश सामने आया और बोला, हमें अपराध व दंड के बारे में कुछ बताइए। और उसने जवाब देते हुए कहा, जब तुम्हारी आत्मा हवा पर सवार होकर घूमने चली जाती है तो तुम अकेले और असुरक्षित रह जाते हो। फिर तुम दूसरों के साथ साथ अपने साथ भी अपराध करते हो और उस अपराध के कारण तुम अवश्य ही ईश्वर का द्वार खटखटाओगे और ऐसे में तब तुम्हें इंतजार करना पड़ेगा। तुम्हारा दिव्य अस्तित्व सागर के समान है और सदैव निर्मल रहता है और आसमान की तरह वह केवल पंख वालों के ही ऊपर रहता है। यहाँ तक कि तुम्हारा दिव्य अस्तित्व सूर्य के समान है, वह न तो छछूंदर का रास्ता जानती है और न ही सांप का बिल तलाश करती है, लेकिन तुम्हारा अस्तित्व केवल तुम्हारे दिव्य अस्तित्व में ही वास करता है। तुम में अभी काफ़ी कुछ मानवीय है और काफ़ी कुछ अमानवीय है, लेकिन आकृतिहीन रूप से जो धुंध में अपनी जागृति की खोज में नींद की स्थिति में चलता फिरता है और तुम्हारे अंदर जो मानव है उसके बारे में अब मैं कुछ कहना चाहूँगा, क्योंकि वह मानव स्वरूप है।
न कि तुम्हारा अस्तित्व और न ही धुंध का बौना स्वरूप जो अपराध और अपराध के दंड को जानता है। अगर अक्सर मैंने तुम्हें किसी आदमी के बारे में कहते सुना है कि वह गलती करता है, जैसे कि वह तुम में से नहीं, बल्कि कोई अजनबी हो, जो तुम्हारे संसार में बिना अधिकार के घुस आया है। लेकिन मैं कहता हूँ कि जैसे कोई पवित्र और पुण्यात्मा उस उच्चतम से ऊँचा नहीं उठ सकता जो तुम में से हर एक में स्थित है, उसी प्रकार दुष्ट और कमज़ोर उस निम्न से निम्नतम स्तर से नीचे नहीं गिर सकता जो तुम सब में स्थित है। और जैसे किसी पेड़ का पत्ता पेड़ की खामोश जानकारी के बिना पीला नहीं होता, उसी प्रकार गलती करने वाला आदमी तुम्हारी अंतर्निहित इच्छा के बिना कोई गलत कार्य नहीं कर सकता। किसी जुलूस की भांति तुम अपने साथ साथ अपने दिव्य अस्तित्व की ओर चलते हो। तुम ही पथ हो और पथिक भी तुम ही हो, और जब तुम में से कोई गिरता है तो वह अपने पीछे वालों के लिए गिरता है, रास्ते के पत्थर से टकराकर गिरने से बचाने के लिए। हाँ, और वह अपने से आगे जाने वालों के लिए भी गिरता है जो ज़्यादा तेज और अपनी चाल पर विश्वास करते थे और जिन्होंने उस पत्थर को नहीं हटाया जिससे ठोकर लग सकती थी। और यह भी सुनो कि भले ही वह तुम्हारे दिलों पर भारी पड़े, जिसकी हत्या कर दी गई है वह भी अपनी हत्या के लिए अनुत्तरदायी नहीं है, और जिसे लूटा गया है वह भी अपनी लूट के लिए निर्दोष नहीं है। पुण्यात्मा भी दुष्टात्मा द्वारा किए गए कर्मों से मुक्त नहीं है, और निरपराधी भी अपराधी द्वारा किए गए कर्मों के संबंध से मुक्त नहीं है। इतना ही नहीं, अपराधी भी अक्सर व्यथित द्वारा पीड़ित होता है, और अक्सर जो दंडित होता है उसे बेगुनाह और निर्दोष लोगों का भार सहन, सहने वाला बनना पड़ता है। तुम न्यायी को अन्यायी से और भले को बुरे से पृथक नहीं कर सकते, क्योंकि वे सूर्य के सामने साथ साथ इस प्रकार खड़े होते हैं जैसे काले और सफ़ेद धागे को साथ साथ बुना जाता है। और जब काला धागा टूटता है तो जुलाहे सारे कपड़े को देखता है और वह करघे की भी जांच पड़ताल करता है। अगर तुम में से कोई कपटी पत्नी को न्याय के लिए लाए तो उसे चाहिए कि वह उसके पति के दिल को भी तराजू में तौले और उसकी आत्मा को पैमाने पर मापे। और जो आदमी अपराधी को कोड़े लगाना चाहता है तो उसे भी चाहिए कि वह अपनी आत्मा के अंदर झांक कर देखे। और अगर तुम में से कोई पुण्यता के नाम पर दंडित करना चाहे और बुराई के पेड़ पर कुल्हाड़ी चलाना चाहे तो उसकी जड़ों को भी अवश्य देखें। और अवश्य ही वह अच्छे और बुरे, फलदायी और फलहीन की जड़ों को धरती के खामोश दिल के साथ साथ गुथा हुआ पाएगा।
और न्याय की इच्छा रखने वालों न्यायाधीशों, तुम उसे क्या निर्णय दोगे जो शारीरिक रूप से तो ईमानदार है लेकिन मानसिक रूप से चोर है? और तुम उसे क्या दंड दोगे जो सारी, जो शरीर की हत्या करता है पर जिसकी स्वयं की आत्मा का हनन हुआ हो? और तुम उस पर कैसे मुकदमा चलाओगे जो व्यवहारिक रूप से धोखेबाज और अत्याचारी है, लोग, लेकिन जो स्वयं दुखी और पीड़ित है? और तुम उन्हें कैसे दंड दोगे जिनका पश्चाताप पहले ही उनके अपने कार्यों से कहीं अधिक है? क्या पश्चाताप वह न्याय नहीं है जो उसी कानून द्वारा प्रशासित होता है जिसका तुम पालन करना चाहते हो? लेकिन बेगुनाह के ऊपर तुम पश्चाताप का भार नहीं डाल सकते और न ही अपराधी के दिल पर चोट दिल पर से हटा सकते हो। वह तो अनिमंत्रित यानी बिन बुलाए की तरह रात के समय आएगा जिससे कि लोग जागें और अपना अवलोकन करें। और तुम जो न्याय को समझाना चाहते, समझना चाहते हो, कैसे न्याय को समझ पाओगे अगर तुम संपूर्ण कर्मों को पूर्ण प्रकाश में नहीं देखते? केवल तुम तभी जान पाओगे जान पाओगे कि खड़ा हुआ और नीचे गिरा हुआ आदमी दोनों एक ही है और अपने तुच्छ आकार की रात्रि और दिव्य आकार के दिन धुंधलेपन के बीच खड़ा हुआ है और मंदिर की आधारशिला उसकी नींव में नीचे रखे पत्थर से कोई अधिक ऊँची नहीं है। चैप्टर थर्टीन, कानून। इसके बाद वकील ने कहा, स्वामी, हमारे कानून के बारे में आपके क्या विचार हैं? और फिर उसने बताया, तुमको कानून बनाने में बड़ा आनंद आता है, लेकिन साथ ही तुम्हें उन्हें तोड़ने में भी बड़ा आनंद आता है। ठीक उसी तरह जैसे बच्चे समुद्र के किनारे खेलते हुए बड़ी लगन से रेत के घर बनाते हैं और हँसते हुए फिर उन्हें तोड़ देते हैं। लेकिन इसी बीच जब तुम रेत के घर बनाते हो तो समुद्र किनारे पर ज़्यादा से ज़्यादा रेत लाकर डालता है और जब तुम उन्हें तोड़ते हो तब समुद्र भी तुम्हारे साथ बड़ी ज़ोर से अट्टाहस करता है। वास्तव में समुद्र सदैव मासूम के साथ हंसता है, लेकिन उनका क्या जिनके लिए ज़िंदगी एक समुद्र नहीं है और मनुष्य द्वारा निर्मित कानून रेत के घर नहीं है, लेकिन जिनके लिए ज़िंदगी एक चट्टान है और कानून एक छेनी की तरह है जिससे वे ज़िंदगी को अपनी तरह तराशेंगे। उस विकलांग का क्या जो निरीतकों से घृणा करता है, और उस बैल का क्या जो अपने जुए से प्रेम करता है और जंगल बारहसिंग बारहसिंगों व हिरणों को भटकता हुआ और आवारा समझता है। उस बूढ़े सांप का क्या जो अपनी केंचुली नहीं उतार सकता और जो दूसरे को नग्न व निर्लज कहता है। और उसका क्या जो विवाह समारोह में पहले आता है और सबसे पहले भोजन करने लग जाता है और जब खाते खाते थक जाता है तो यह कहते हुए अपने रास्ते की ओर चल पड़ता है कि सारा का सारा भोजन कानूनी दृष्टि से व्यर्थ है और सारे के सारे भोजन करने वाले कानून तोड़ने वाले हैं। इन सब के अलावा और मैं क्या कहूँ कि वे भी सूर्य प्र, सूर्य के प्रकाश में खड़े होते हैं, लेकिन अपनी पीठ सूर्य की ओर करके। वे केवल अपनी परछाई ही देखते हैं और उन, और उनकी परछाइयाँ ही उनके कानून हैं।
और सूर्य उनके लिए केवल एक परछ, उनकी परछाइयों को प्रतिबिंबित करने के अलावा है ही क्या? और यह चीज़ क्या है कि कानूनों को स्वीकार करो, लेकिन धरती पर उनकी परछाइयों के अनुरेखण के लिए नीचे झुको। लेकिन तुम जो सूर्य की ओर मुख करके चलते हो, तुमको तुमको क्या पृथ्वी पर रेखांकित प्रतिकृतियाँ पकड़े रख सकती हैं? जो तुम जो वायु के साथ साथ यात्रा करते हो, कौन सा वात दिग्दर्शक तुम्हारा पथ प्रशस्त कर सकता है? तुम्हें कौन सा मानव नियम बाँध सकेगा अगर तुम अपना जुआ उतार फेंको फेंको, लेकिन किसी मनुष्य के दरवाजे पर नहीं? तुम्हें किन कानूनों का डर होगा अगर तुम नृत्य करो, लेकिन मनुष्य की लौह श्रृंखलाओं के सामने न लड़खड़ाओगे? और कौन है वह जो न्याय के सामने लाकर खड़ा करे, अगर तुम अपने कपड़े फाड़ कर किसी आदमी की राह में न फेंको? हे अरफालीज के लोगों, तुम ढोल की आवाज़ दबा सकते हो और तुम वीणा के तारों को ढीला कर सकते हो, लेकिन अबाबील को कौन गाने से रोक पाएगा? चैप्टर 14 स्वतंत्रता। और फिर एक वक्ता ने कहा, हमें स्वतंत्रता के बारे में कुछ बताइए। और उसने जवाब देते हुए बताया, नगर के द्वार पर और अलाव के पास मैंने तुम्हें अपने आप को अपनी स्वतंत्रता को दंडवत करते और पूजा करते हुए देखा है। उसी प्रकार जैसे दास एक अत्याचारी शासक के सामने विनती करते हैं और उसकी प्रशंसा करते हैं, हालाँकि वह उन पर कोई दया भाव नहीं दिखाता और उनकी हत्या कर देता है। हाँ, मंदिर के बगीचे और किले की परछाई में मैंने तुम में से स्वतंत्र आदमी को अपनी स्वतंत्रता को जुआ और हथकड़ी पहने हुए देखा है। मेरे हृदय अंदर ही अंदर फफक फफक कर रो पड़ा, क्योंकि तुम भी स्वतंत्र हो सकते हो, जबकि स्वतंत्र होने की इच्छा तुम्हारे लिए एक कवच कवच बन गए, बन जाए, और जब तुम स्वतंत्रता को उद्देश्य और संतृप्ति कहना बंद कर दोगे। तुम सच में स्वतंत्र तभी हो पाओगे जब तुम्हारे दिन चिंता से मुक्त हों और तुम्हारी रातें वासना और शोक से खाली हों। लेकिन जब ये चीज़ें तुम्हारी ज़िंदगी को पीस डालेंगी और फिर तुम ऊपर उठ सकोगे, नग्न और बंधन रहित। और तुम अपने दिन व रात रात से कैसे उठ, ऊपर उठ सकोगे जब तक कि तुम उन बेड़ियों को न तोड़ डालो, जिन्हें तुमने अपनी समझ के प्रकाश में अपनी दोपहर के समय के चारों ओर जकड़ लिया है। सच में जिसे तुम स्वतंत्रता कहते हो, वही इन मज़बूत बेड़ियों की सबसे मज़बूत है। यद्यपि इसकी कड़ियाँ धूप में चमकती हैं और तुम्हारी आँखों को चकाचौंध कर देती हैं और वे तुम्हारे अपने ही टुकड़े नहीं हैं, तो और क्या है जिनसे अलग होकर तुम स्वतंत्र होने की इच्छा रखते हो?
अगर तुम किसी अन्यायी कानून को समाप्त करना चाहते हो तो यह ध्यान रखो रखो कि यह वही कानून है जिसे तुमने अपने ही हाथों से अपने माथे पर लिखा था। तुम उसे अपनी किताबों को जलाकर नहीं मिटा सकते और न ही अपने न्यायाधीशों के माथों को धोकर मिटा सकते हो, फिर भले ही तुम उनके ऊपर समुद्र तक उड़ेल दो। अगर तुम किसी अताताई को सिंहासन से उतारना चाहते हो तो पहले यह देखो कि तुम्हारे हृदय में जो उसका सिंहासन बसा हुआ है, वह भी ध्वस्त हो गया है या नहीं। क्योंकि एक अत्याचारी शासक स्वतंत्रता पूर्वक और अभिमान पूर्वक शासन कैसे कर सकता है, जबकि उनकी अपनी स्वतंत्रता में निरंकुशता और गौरव से लज्जा समाहित हो। और तुम उस चिंता से मुक्त होना चाहते हो जिसका चुनाव भी तुमने किया है और न कि उसे किसी ने तुम पर थोपा है। और जिस डर से तुम मुक्त होना चाहते हो, उस डर का भी निवास तुम्हारे हृदय में है, न कि डराने वाले के साथ हाथ में है। वास्तव में वे सभी चीज़ें तुम्हारे अंदर बंधी हुई घूमती रहती हैं, जिनको तुम चाहते हो और जिनसे तुम डरते हो, जिनसे तुम घृणा करते हो और जिनकी तुम कामना करते हो, जिनके पीछे तुम दौड़ भाग करते हो और जिनसे तुम बचना चाहते हो। ये चीज़ें तुम्हारे अंदर प्रकाश और परछाई की तरह एक दूसरे से चिपटे हुए जोड़ों के रूप में घूमती रहती हैं और जब परछाई मध्यम हो जाती है और मिट जाती है तो जो प्रकाश रह जाता है वह अन्य प्रकाश की परछाई बन जाता है। और इस प्रकार जब तुम्हारी स्वतंत्रता अपने बंधन तोड़ डालती है तो स्वयं अपने से विशाल स्वतंत्रता का बंधन बन बन जाती है। चैप्टर फिफ्टीन, विवेक एवं लालसा। और पुजारी ने कहा, हमें विवेक और लालसा के बारे में बताइए। तो उसने जवाब देते हुए कहा, तुम्हारी आत्मा बहुधा युद्ध का मैदान बन जाती है, जहाँ पर तुम्हारा विवेक और तुम्हारी बुद्धिमत्ता लालसा और क्षुधा के विरुद्ध युद्ध करते हैं। काश मैं तुम्हारे अंतर्मन में शांति स्थापक बन सकता और मैं तुम्हारे मतभेद और प्रतिस्पर्धा को एकता और लय में बदल सकता, लेकिन यह मैं कैसे कर पाऊँगा जब तक कि तुम स्वयं शांति स्थापक और इससे इससे भी अधिक अपने सभी अवयवों के प्रेमी नहीं बन जाते। तुम्हारा विवेक और तुम्हारी लालसा समुद्र में यात्रा करती हुई आत्मा के पतवार और पाल हैं। अगर तुम्हारी पाल या तुम्हारी पतवार टूट जाए तो तुम केवल इधर उधर उछल सकते हो या फिर केवल समुद्र में स्थिर रह सकते हो। क्योंकि विवेक अकेले राज करते हुए एक सीमित शक्ति का प्रदर्शन है और लालसा एक अनियंत्रित ज्वाला है जो स्वयं को भी जलाकर नष्ट कर लेती है। अतः तुम्हारी आत्मा तुम्हारे विवेक को लालसा की ऊंचाई तक ले जाए जिससे कि वह गा सके और अपनी लालसा को विवेक से निर्देशित होने दो ताकि तुम्हारी लालसा अपने स्वयं के दैनिक पुनर्जीवन द्वारा जीवित रह सके और फिनिक्स की तरह भस्म होकर जीवित हो सके।
मैं चाहता हूँ कि अपने विवेक और क्षुधा को उसी तरह मानो जैसे तुम अपने घर में आए दो प्रिय अतिथियों को मानते हो। निश्चित रूप से तुम एक अतिथि का सम्मान दूसरे अतिथि से अधिक नहीं करोगे, क्योंकि जो एक आदमी पर अधिक विशेष ध्यान देता है तो वह दोनों के प्रेम और और विश्वास को खो देता है। जब पहाड़ियों में तुम सफ़ेद चिनार की ठंडी छाया में तथा खेतों और मैदानों की शांति व गंभीरता में बैठते हो तो अपने हृदय में मौन भाषा में यह कहो, ईश्वर विवेक में वास करता है। और जब तुम, जब तूफ़ान आए, ताकतवर हवाएँ जंगल को झकझोर डालें, बादलों की गड़गड़ाहट और बिजली की चमचमाहट आकाश की महिमा घोषित करे, तब श्रद्धा युक्त भय के साथ अपने दिल ही दिल में कहो, ईश्वर लालसा में विचरण करता है। और जब से तुम ईश्वरीय क्षेत्र में एक सांस हो, ईश्वर के वन में एक पत्ती हो तो तुम्हें भी विवेक और लालसा में विचरण करना चाहिए। चैप्टर सिक्सटीन, कष्ट। और फिर एक महिला ने कहा, हमें कष्ट के बारे में कुछ बताइए। तब उसने बताया, तुम्हारा दर्द उस आवरण को तोड़ा तोड़ा जाना है जिसके कारण तुम्हारी समझ ढकी रहती है। यहाँ तक कि जिस प्रकार किसी फल का कठोर छिलका ज़रूर टूटता है ताकि उसका दिल सूरज का प्रकाश पा सके और तुम अपने दिल को अपनी ज़िंदगी में रोज़ाना होने वाले चमत्कारों से हैरान कर सको और इससे तुम्हारा कष्ट तुम्हारे सुख की तुलना में कम हैरानी भरा लगेगा। और तुम अपने दिल के मौसमों को उसी तरह स्वीकार करो जिस तरह तुमने उन मौसमों को हमेशा स्वीकार किया किया है जो तुम्हारे खेतों से होकर गुजरते हैं और तुम शांति के साथ अपने कष्ट के पतझड़ों को देख पाओगे। अपने अधिकांश दुखों को चुनने वाले भी तो तुम ही हो। कष्ट एक ऐसी कड़वी दवाई है जिसके द्वारा चिकित्सक तुम्हारे अंदर रहने वाले तुम्हारे अस्वस्थ अस्तित्व का उपचार करता है। अतः अपने चिकित्सक पर विश्वास करो और खामोशी के साथ शांति से उसकी दवाई को पी लो, क्योंकि उसके हाथ भारी और कठोर है जो अदृश्य शक्ति के कोमल हाथ द्वारा निर्देशित होते हैं, और वह प्याला जिसे वह तुम्हारे लिए लाता है, हालाँकि वह तुम्हारे होठों में जलन पैदा करता है, उसको उस मिट्टी से बनाया गया है जिसको कुम्हार ने अपने पवित्र आंसुओं से सिक्त किया है। चैप्टर सेवेंटीन, आत्मज्ञान। फिर एक आदमी बोला, हमें आत्मज्ञान के बारे में कुछ बताइए। और उसने जवाब देते हुए कहा, तुम्हारे दिल निःशब्दता में दिन और रात के रहस्यों को जानते हैं, लेकिन तुम्हारे ज्ञान तुम्हारे हृदय ज्ञान की आवाज़ सुनने के लिए प्यासे हैं। शब्दों में केवल तुम उसी को जानोगे जिसे हमेशा तुमने अपने विचारों में जाना है। तुम अपने स्वप्न की नग्न आकृति को अपने अंगुलियों से स्पर्श करोगे और तुम्हारे लिए यही ठीक है। तुम्हारी आत्मा के अप्रत्यक्ष जल स्रोत को बाहर अवश्य ही आना चाहिए और समुद्र की ओर बहते रहना चाहिए और तुम्हारी अनंत गहराइयों का खजाना तुम्हारी आँखों के सामने प्रकट हो जाए।
लेकिन तुम्हारे खजाने को तौलने के लिए कोई तराजू न हो और अपने ज्ञान की गहराई को किसी बाँस अथवा रस्सी की सहायता से मत तलाश करो, क्योंकि आत्मा एक अथाह और असीम सागर है। यह न कहो, मैंने सच को तलाश कर लिया, बल्कि यह कहो, मैंने एक सच की तलाश कर ली है। क्योंकि आत्मा सभी रास्तों पर विचरण करती है और आत्मा केवल एक ही रास्ते पर नहीं चलती, न ही वह नरंकुल, बेंत जाति का पौधा की तरह उगती है। आत्मा अपने आप को कमल की असंख्य पंखुड़ियों की तरह खोल कर प्रकट करती है। चैप्टर 18 शिक्षण कार्य। इसके बाद एक अध्यापक बोला, हमें शिक्षण के बारे में कुछ बताइए। और उसने बताया, जो पहले से ही अर्ध निद्रा की अवस्था में हो, उसके अलावा कोई भी तुम्हारे सामने कुछ भी ज़ाहिर नहीं ज़ाहिर नहीं कर सकता। वह अध्यापक जो अपने अनुयायियों के साथ मंदिर की छाया में चलता है और वह अपना ज्ञान ही नहीं देता, बल्कि अपना विश्वास और अपना प्रेम भी देता है। अगर वह सच में बुद्धिमान है तो वह तुम्हें अपने ज्ञान के घर में प्रवेश करने के लिए निमंत्रित नहीं करता, बल्कि वह तुम्हें तुम्हारे ही मन की चौखट तक ले जाता है। खगोल शास्त्री अपने अंतरिक्ष संबंधी ज्ञान के बारे में तुमसे बात कर सकता है, लेकिन वह अपना ज्ञान तुम्हें नहीं दे सकता। संगीतकार अपने सर्वव्यापी तरानों को तुम्हारे सामने गा सकता है, लेकिन वह तुम्हें ऐसे कान नहीं दे सकता जो धुन को पकड़ पाए और न ही वह आवाज़ दे सकता है जो प्रतिध्वनित हो सके। और वह योग्य गणितज्ञ जो तुम्हें भूभाग की व्याख्या करके बता सकता है, लेकिन वह तुम्हें वहाँ नहीं, वहाँ तक नहीं पहुँचा सकता, क्योंकि एक आदमी अपनी दूरदर्शिता किसी दूसरे आदमी को नहीं दे सकता। और यहाँ तक कि जिस प्रकार तुम में से प्रत्येक ईश्वर की दृष्टि में अकेला खड़ा रहता है, उसी प्रकार तुम में से प्रत्येक को चाहिए कि वह अपने ईश्वरीय ज्ञान और अपनी सांसारिक समझ में अकेला ही रहे।